आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो railway technician का जो आपका 2018 में एग्ज़ाम हुआ था, तो 2018 के ऑल शिफ्ट के जनरल साइंस के 100 क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आप लोगों को पता है कि railway technician का एग्ज़ाम 16 दिसंबर से 26 दिसंबर के बीच में आयोजित किया जाना है। समय की अगर हम बात करें तो समय आप लोगों के पास बहुत ही कम बचा हुआ है। टोटल हंड्रेड हंड्रेड साइंस के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखेगा। जो भी नए बच्चे हैं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन बच्चों को ये पीडीएफ चाहिए, ये पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री एंड कॉस्ट, बिल्कुल फ्री में मिल सकती है। बस आपको एक छोटा सा काम करना होगा, डिस्क्रिप्शन में आपको जाना होगा और डिस्क्रिप्शन में देखिए टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया होगा, उस पर क्लिक कीजिए और ज्वाइन हो जाइए आप लोग। वहाँ पर आपको ये पीडीएफ बिल्कुल निःशुल्क मिल जाएगी, बिल्कुल फ्री एंड कॉस्ट, कोई पैसा आप लोगों से नहीं लिया जाएगा। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से कौन सदिश राशि है? यहाँ पर देखिए आपको सदिश राशि की पहचान करने की कौन सी सदिश राशि है। तो देखिए वी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेग जो है ना ये सदिश राशि है। अगला प्रश्न देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? किसी वस्तु का गुरुत्व केंद्र वह बिंदु है जिस पर, किसी वस्तु का गुरुत्व केंद्र वह बिंदु है जिस पर वस्तु का समस्त भार कार्य करता है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. सो क्या नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि बल आघूर्ण का मात्रक क्या होता है? बल आघूर्ण का मात्रक होता है न्यूटन मीटर। क्या होता है? Newton metre. आंसर क्या हो जाएगा? Option number V. अगला प्रश्न, जल का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? जल का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है यह आपको बताना था। तो जल का घनत्व 4 डिग्री सेल्सियस ताप पर अधिकतम होता है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. So guys next question देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, धातु के रेखीय प्रसार गुणांक, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक तथा आयतन प्रसार गुणांक में अनुपात कितना होता है? तो मेरे प्यारे साथियों एक अनुपात दो अनुपात तीन होता है। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, जिस ताप पर वायु में उपस्थित वाष्प उसको संतृप्त करता है वह ताप होगा क्वथनांक, गलनांक, हिमांक या ओशांक? ओशांक। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न देखेगा, जल की विशिष्ट ऊष्मा है। सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं railway technician के एग्जाम में, ठीक है। जल की विशिष्ट ऊष्मा है, जल की विशिष्ट ऊष्मा होती है चार दशमलव joule oblique gram. B option जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, जब श्वेत प्रकाश प्रिज्म में से गुजरता है तो सर्वाधिक विचलन होता है लाल रंग का, पीले रंग का, बैंगनी रंग का या हरे रंग का। प्रश्न को पहले पढ़िए कि प्रश्न में पूछा क्या जा रहा है, फिर आंसर दीजिए। जब श्वेत प्रकाश प्रिज्म में से गुजरता है तो सर्वाधिक विचलन किस रंग में होता है? तो मेरे प्यारे साथियों बैंगनी रंग में होता है। किसमें होता है? बैंगनी रंग में होता है। तो सी ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, हरे रंग की कांच की प्लेट लाल रंग के प्रकाश में कैसी दिखाई देती है? लाल, हरा, नीला या काला? हरे रंग की कांच की प्लेट लाल रंग के प्रकाश में कैसी दिखाई देती है? तो मेरे प्यारे साथियों काली दिखाई देती है। कैसी दिखाई देती है? काली दिखाई देती है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. दसवां क्वेश्चन देखेगा, एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं? सात वाट, चौहत्तर वाट, सात सौ छियालीस वाट या सात हजार चार सौ सड़सठ वाट। एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं? तो मेरे प्यारे साथियों एक अश्व शक्ति में सात सौ छियालीस वाट होते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो सभी बच्चों से हाथ जोड़ जोड़कर गुजारिश है यार, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला प्रश्न हमारा है, ओम निम्न में से किसका मात्रक है? दाब, प्रतिरोध, शक्ति या विभव। ओम निम्न में से किसका मात्रक है? तो मेरे प्यारे साथियों ओम जो है ना ये प्रतिरोध का मात्रक है। किसका मात्रक है? प्रतिरोध का मात्रक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, एक किलोवाट घंटा में जूल की संख्या कितनी होती है? तो एक किलोवाट घंटा में जूल की संख्या कितनी होएगी? तीन दशमलव छह इंटू एक सौ छह। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा।
सो गाइस अगला प्रश्न देखेगा तेरहवां, विद्युत हीटर का तार बना होता है। तो जो विद्युत हीटर, हीटर का जो तार होता है किसका बना होता है? लोहे का, टंगस्टन का, नाइक्रोम का या तांबे का? तो मेरे प्यारे साथियों विद्युत हीटर का जो तार होता है ना, ये नाइक्रोम का बना होता है। किसका बना होता है? नाइक्रोम का बना होता है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगला हमारा प्रश्न है, विद्युत ऊर्जा नापने का यंत्र क्या है? विद्युत ऊर्जा नापने का यंत्र वाट घंटा मीटर। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर वी जो है ये करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से किस पदार्थ की सॉरी निम्न में से किस पदार्थ को सौर सेल में प्रयुक्त किया जाता है? सिलिकॉन, तांबा, एबोनाइट या चांदी? किस पदार्थ को सौर सेल में प्रयुक्त किया जाता है यह आपको बताना है। सिलिकॉन को सौर सेल में प्रयुक्त किया जाता है। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए जो है ये करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से कौन सा अर्धचालक नहीं है? सिलिकॉन, सिल्वर, सेलेनियम, जर्मेनियम। निम्न में से कौन सा अर्धचालक नहीं है? तो सिल्वर जो है ना ये अर्धचालक नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और अगला प्रश्न देखेगा। अगला प्रश्न हमारा है कि ओ टी ई का पूरा नाम क्या है? देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ रहा है कि ओ टी ई का पूरा नाम क्या है। तो मेरे प्यारे साथियों ओ टी ई का पूरा नाम क्या होता है? Ocean thermal energy. Answer क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अठारहवां क्वेश्चन हमारा कि स्याही को सड़ने से बचाने के लिए क्या प्रयोग करते हैं? स्याही को सड़ने से बचाने के लिए क्या प्रयोग करते हैं? तो मेरे प्यारे साथियों कार्बोलिक अम्ल। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है उन्नीसवां, निम्न में से एल्कीन का सूत्र क्या होता है? एल्कीन का सूत्र क्या होता है? C H sorry C four H eight. Answer क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, किसी धातु के क्लोराइड में 60% क्लोरीन है तो धातु का तुल्यांकी भार क्या होगा? तेईस दशमलव सड़सठ तुल्यांकी भार होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, निम्न यौगिकों के जोड़े में से कौन से जोड़े में एलिफेटिक और एरोमेटिक दोनों प्रकार के यौगिक हैं?
Isobutane, chlorobenzene. Answer क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर डी जो है ये करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि कार्बन मोनोऑक्साइड को हाइड्रोजन के साथ एनआई की उपस्थिति में 300 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर प्राप्त गैस होती है एथिलीन, एसिटिलीन, एथेन या मेथेन। इस गैस को हम क्या कहते हैं? तो मेरे प्यारे साथियों इस गैस को हम कहते हैं मैथेन गैस कहते हैं। क्या कहते हैं? मैथेन गैस कहते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? D option. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, शुद्ध बॉक्साइट एलुमिना का विद्युत अपघटन करते समय कोक चूर्ण का उपयोग किया जाता है, क्या कारण है इसका? यह ऊष्मा का विसर्जन रोकता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number V. So guys next question देखेगा, भारतीय वैज्ञानिक जिसने यह प्रतिपादित किया था कि पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से बना हुआ है, ये किसने प्रतिपादित किया था? नागार्जुन, महर्षि कणाद, सुश्रुत, चरक। महर्षि कणाद ने। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? आंसर हो जाएगा option number V. So guys next question देखेगा पच्चीसवां, जल से क्रिया करने पर निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक एसिटिलीन गैस बनाता है? Iron carbide, silicon carbide, aluminium carbide, calcium carbide. Calcium carbide. Answer क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों option number D. So guys next question देखेगा, आधुनिक आवर्ती वर्गीकरण का आधार क्या है? परमाणु भार, परमाणु क्रमांक, संयोजकता, रासायनिक क्रियाशीलता। आंसर क्या हो जाएगा? आधुनिक आवर्ती वर्गीकरण का आधार है परमाणु क्रमांक। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, अगला प्रश्न हमारा है कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? CaCO3, ये संगमरमर का रासायनिक सूत्र होता है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number V. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और अगला क्वेश्चन देखेगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत के अनुसार जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का अनुपात कितना होता है? एक अनुपात आठ, दो अनुपात आठ, दो अनुपात एक या एक अनुपात सोलह? एक अनुपात आठ होता है। कितना होता है? एक अनुपात आठ। आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. So guys next question देखेगा, हाइड्रा का लार्वा है, हाइड्रा का जो लार्वा होता है वो कैसा होता है? हाइडुला। कैसा होता है? हाइडुला होता है। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number A.
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मलेरिया परजीवी यकृत की कोशिकाओं को हानि कैसे पहुंचाता है? एरिथ्रोसाइटिक चक्र के पहले। तो जवाब सही आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन हमारा है कि तंत्रिका तंत्र का उद्भव होता है मध्य अंत त्वचा से, मध्य त्वचा से, अंत त्वचा से, वृह त्वचा से। तो तंत्रिका तंत्र का उद्भव कैसे होता है? वृह त्वचा से होता है। कैसे होता है? वृह त्वचा से होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखेगा। अगला प्रश्न हमारा है कि स्कैरिस अपना जीवन पूर्ण चक्र करता है। स्कैरिस अपना जीवन चक्र पूर्ण करता है केवल मनुष्य में, केवल मनुष्य व भेड़ में, मनुष्य व मच्छर में, मनुष्य व गाय में। आंसर क्या हो जाएगा? केवल मनुष्य में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। अगला प्रश्न हमारा है मेरे प्यारे साथियों कि थायरॉक्सिन हार्मोन्स किस ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है? एड्रिनल ग्रंथि, पैराथायराइड या पीयूष ग्रंथि, थायराइड। थायराइड। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का option number D. So guys next question देखेगा। क्वेश्चन हमारा जीव द्रव में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा होता है? जीव द्रव्य में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा होता है? एच, एच तत्व होता है। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number C. Next question देखेगा। लाइसोसोम पाया जाने वाला एंजाइम है हाइड्रोलाइटिक एंजाइम या protease enzyme, lipase enzyme, cellulase enzyme. Lysosome पाया जाने वाला एंजाइम है हाइड्रोलाइटिक एंजाइम। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए, ये सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सही बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। गुणसूत्रों की खोज की थी हॉमिस्टर, मुलर, फ्लेमिंग, हेमरलिंग ने। गुणसूत्रों की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो मेरे प्यारे साथियों गुणसूत्रों की खोज जो है ना ये हॉपमिस्टर ने की थी। किसने की थी? हॉपमिस्टर ने। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. अगला प्रश्न, कीटाहारी पौधा है। कीटाहारी पौधा कैसा होता है? ड्रोसेरा। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस अगला प्रश्न, माइकोप्लाज्मा प्रतिरोधी नहीं है पेनिसिलिन के लिए, टेट्रासाइक्लिन के लिए, स्ट्रेप्टोमाइसिन के लिए, उपरोक्त सभी।
आंसर हो जाएगा पेनिसिलिन के लिए। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, नाभिकीय रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसे मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? नाभिकीय रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसे मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो मेरे प्यारे साथियों, ग्रेफाइट या भारी जल को प्रयोग किया जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, एक ब्रीडर रिएक्टर वह है, एक ब्रीडर रिएक्टर वह है जो विखंडन होने वाले पदार्थ को उससे अधिक उत्पन्न करता है जितना वह जलाता है। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है, भारत में अणु बम के विकास में कौन संबंधित है? एपीजे अब्दुल कलाम, होमी जहांगीर भाभा, राजा रमन्ना, कस्तूरी रंगन। भारत में अणु बम के विकास में राजा रमन्ना संबंधित है। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number C. अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, पोखरण नाभिकीय परीक्षण 1974 का आधिकारिक कोड क्या था? Smiling Buddha, thunderbolt, flying Garuda, अग्नि परीक्षण। पोखरण नाभिकीय परीक्षण 1974 का आधिकारिक कोड क्या था? फ्लाई स्माइलिंग बुद्धा। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस, अगला प्रश्न देखेगा, पोखरण द्वितीय परीक्षण कब किया गया था? 11 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे, 9 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे, 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे या 29 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे। तो पोखरण द्वितीय परीक्षण कब किया गया था? तो यह परीक्षण जो है ना 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को किया गया था। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number C. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे। अगला प्रश्न हमारा है, मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में पोखरण में भारत ने 5 परमाणु परीक्षण किए थे। बताइए पोखरण किस राज्य में है? गुजरात, राजस्थान, पंजाब या हिमाचल प्रदेश? तो पोखरण किस राज्य में है? पोखरण जो है ना ये राजस्थान में है। कहां पर है? राजस्थान। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा राजस्थान, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, किसी संस्था की लाभप्रदता निर्भर करती, तो किसी संस्था की जो लाभप्रदता जो है ये किस पर निर्भर करती है?
तो ये निर्भर करती है संसाधित न्यास की गुणता पर, संसाधित न्यास की मात्रा पर। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा मेरे प्यारे साथियों, निम्न में से अधिकतम द्रव्यमान किसका होता है? Electron, proton, neutron, hydrogen, nuclear. अधिकतम द्रव्यमान किसका होता है? तो अधिकतम द्रव्यमान जो है ना, न्यूट्रॉन का होता है। किसका होता है? न्यूट्रॉन का होता है। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूरदर्शन चैनल की विशिष्टता है प्रेषित संकेत की आवृत्ति, प्रेषित संकेत का वेग, दूरदर्शन स्क्रीन के भौतिक आयाम, चित्र नलिका का आकार। दूरदर्शन चैनल की विशिष्टता क्या है? प्रेषित संकेत की आवृत्ति। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number A. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, एक माइक्रोन इसके बराबर है, तो एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? जीरो दशमलव जीरो जीरो वन मिमी। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था? माइक्रोफोन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो माइक्रोफोन का जो आविष्कार है ना, ग्राहम बेल के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? ग्राहम बेल के द्वारा। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number C. अगला प्रश्न देखिएगा, रिकॉर्ड करने और रिकॉर्ड की हुई डिक्टेशन को पुनः रिप्रोड्यूस करने के लिए प्रयुक्त उपकरण को क्या कहा जाता है? ऑडियोफोन, डिक्टाफोन, ग्रामोफोन या माइक्रोफोन? तो मेरे प्यारे साथियों, इसे कहा जाता है डिक्टाफोन। क्या कहा जाता है? डिक्टाफोन कहा जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number we. अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा मेरे प्यारे साथियों, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? तो इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का जो आविष्कार है ना, नील और रुस्का ने किया था। किसने किया था? नोल और रुस्का ने। आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. अगला हमारा प्रश्न, निम्नांकित में से कौन सुमेलित नहीं है? मैनोमीटर दाब, कार्बोरेटर आंतरिक दहन इंजन या कार्डियोग्राफ हृदय गति, सीस्मोमीटर पृष्ठ तल की वक्रता। कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना था। सीस्मोमीटर पृष्ठ तल की वक्रता। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर डी, ये करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिएगा सभी बच्चे, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? टेलीविजन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? तो टेलीविजन का जो आविष्कार जो है ना, जे एल वेड के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया था? जे एल वेड के द्वारा किया गया। तो सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
अगला हमारा प्रश्न है कि बैलिस्टिक मिसाइल किसके द्वारा बनाई गई थी? तो मेरे प्यारे साथियों, बैलिस्टिक मिसाइल जो है ना, ये बनाई गई थी वर्नर, वर्नर वान ब्राउन। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, टैकियान से तात्पर्य क्या है? टैकियान, टैकियान से क्या तात्पर्य है? प्रकाश गति से तीव्र गति वाले कण। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सुगा नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिकीय रिएक्टर के खोजकर्ता हैं William Harvey, Edward Jenner, Michael Faraday, Enrico Fermi. नाभिकीय रिएक्टर के खोजकर्ता कौन है? तो नाभिकीय रिएक्टर के खोजकर्ता है मेरे प्यारे साथियों एनरिको फर्मी। कौन है? Enrico Fermi. आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number D. प्रकाश विद्युत सेल बदलता है, तो प्रकाश विद्युत सेल कैसे बदलता है? तो प्रकाश विद्युत सेल जो है ना, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो ऑप्शन नंबर वी जो है करेक्ट हो जाएगा। ये पीडीएफ देखिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन करें आप लोग। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र प्रत्यावर्ती धारा को एक दिश धारा में परिवर्तित करता है? Transformer, rectifier, alternator, condenser. C option जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अल्टरनेटर। सो गाइस अगला क्वेश्चन, हाइग्रोमीटर किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? द्रव्य का आपेक्षिक घनत्व, दूध की शुद्धता, वायुमंडल में व्याप्त आर्द्रता, समुद्र की गहराई। हाइग्रोमीटर किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो मेरे प्यारे साथियों वायुमंडल में व्याप्त आर्द्रता को। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि भारी जल किसका ऑक्साइड होता है? जर्मेनियम का, ड्यूटेरियम का, पारा का या यूरेनियम का? भारी जल किसका ऑक्साइड है? तो भारी जल जो है ना ये ड्यूटेरियम का ऑक्साइड है। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। आपको हर पीडीएफ दे रहा हूं, जो भी मैं पीडीएफ बनाता हूं, और एक पीडीएफ बनाने में ये मान के चलिए तीन घंटे का समय लगता है एक पीडीएफ क्रिएट करने में। मेरा कहने का मतलब ये है। अगला प्रश्न हमारा है कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जो बम था ये किसने विकसित किया था? हाइड्रोजन बम जो है किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो मेरे प्यारे साथियों ये विकसित किया गया था अल्बर्ट टेलर के द्वारा। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? C options.
अगला प्रश्न हमारा कि थर्मोस्टेट का प्रयोजन क्या है? थर्मोस्टेट का प्रयोजन क्या होता है? तो थर्मोस्टेट का प्रयोजन होता है तापमान को स्थिर रखना। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, रडार उपयोग में आता है। रडार उपयोग में क्यों आता है यह आपको बताना था। रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में। सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न हमारा है कि ब्लॉक नियतांक का मान कितना होता है? ब्लॉक नियतांक का मान कितना होता है? छह दशमलव तिरसठ इंटू दस से चौंतीस जूल प्रति सेकंड। इसे आप पावर भी कह सकते हैं, शायद हमारे ख्याल में पावर ही होगा, दस की पावर चौंतीस जूल प्रति सेकंड। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number we. अगला प्रश्न देखेगा, प्रक्षेप पात्र का विकास किसने किया था? तो प्रक्षेप पात्र का जो विकास है ना, ये किया गया था वन वन ब्राउन के द्वारा। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, साइक्लोट्रॉन एक ऐसी युक्ति है जो, साइक्लोट्रॉन एक ऐसी युक्ति है जो आवेशित कणों को ऊर्जा प्रदान करती है। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न, दूरबीन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? गैलीलियो ने, गुटनबर्ग ने, एडिसन ने, ग्राहम बेल ने। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो दूरबीन का जो आविष्कार है ना, ये किया गया था गैलीलियो के द्वारा। किसके द्वारा? गैलीलियो के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो निर्वात में प्रकाश की जो चाल होती है ना मेरे प्यारे साथियों, ये होती है तीन इंटू स्क्वायर आठ मीटर प्रति सेकंड। तो सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। या ये भी बोल सकते हैं कि तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, स्क्वायर नहीं होगा। अगला प्रश्न, एक खगोलीय इकाई औसतन बराबर होती है। तो एक खगोलीय इकाई औसतन की किसके बराबर होती है? पृथ्वी और सूर्य की दूरी के, पृथ्वी और चंद्रमा की दूरी के, बृहस्पति और सूर्य की दूरी के, शुक्र और सूर्य की दूरी के। पृथ्वी और सूर्य की दूरी के। तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला हमारा प्रश्न है मेरे प्यारे साथियों कि रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है, तो रेक्टिफायर का प्रयोग क्यों किया जाता है? एसी को डीसी में बदलने के लिए। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number D. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि वायरलेस का आविष्कार किसने किया था? Marconi, Charles Kettering, George Cayley, Zenob Gramme. Wireless का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? मार्कोनी के द्वारा। किसके द्वारा? मार्कोनी के द्वारा किया गया था। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number A. कार्बोरेटर का उपयोग होता है, तो कार्बोरेटर का उपयोग किस लिए होता है? पेट्रोल के साथ हवा को मिश्रित करना। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। भौतिकी में चतुर्थ आयाम का परिचय किसने दिया था? Newton, Einstein, Galileo, Niels Bohr ने। भौतिकी में चतुर्थ आयाम का परिचय किसके द्वारा दिया गया था? आइंस्टीन के द्वारा दिया गया था। किसके द्वारा? आइंस्टीन के द्वारा। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? आंसर हो जाएगा option number B. So guys अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण चिकित्सकों द्वारा इस्तेमाल किया जाता है? कौन सा ऐसा उपकरण है जो कि चिकित्सकों के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है? इसका नाम है स्टेथोस्कोप। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा। ठीक है, अगला हमारा प्रश्न है मेरे प्यारे साथियों कि रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य क्या है? समान तापमान बनाए रखना। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और अगला क्वेश्चन देखेगा। अति लघु समय अंतरालों को सही सही मापने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? पल्सर, क्वार्ट्ज घड़ियां, परमाणु घड़ियां, श्वेत वामन। परमाणु घड़ियां। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? एक माइक्रोमीटर बराबर 103 मीटर। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number D. अगला हमारा प्रश्न है, गैसों के आंशिक दाब का नियम किसने प्रतिपादित किया? Newton, Einstein, Dalton, Fermi. गैसों के आंशिक दाब का नियम किसने प्रतिपादित किया?
डाल्टन ने प्रतिपादित किया था। किसने प्रतिपादित किया था? डाल्टन ने। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number C. अगला प्रश्न देखिएगा सभी बच्चे, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? ऑडियोमीटर, गैल्वेनोमीटर, सेक्टेंट, सोनार। महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? सोनार यंत्र का प्रयोग किया जाता है। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर डी, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है गाइस कि पायरोमीटर निम्नांकित के नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। वायुदाब, आर्द्रता, उच्च तापमान, भूकंप की तीव्रता। आंसर हो जाएगा उच्च तापमान, यानी करेक्ट आंसर जो है आपका हो जाएगा उच्च तापमान। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से कौन अपने बेटों के साथ नोबेल पुरस्कार का सह विजेता था? Max Bloch, Albert Einstein, William Henry Bragg, Enrico Fermi. William Henry Bragg. Answer क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला हमारा प्रश्न है कि ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई? S Chandrasekhar, Hargobind Khorana, C V Raman, S Ramanujan. Black hole सिद्धांत की खोज जो है ना, ये की गई थी एस चंद्रशेखर के द्वारा। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। गलत संयोजन को चिन्हित कीजिए। जे पार्किंसन पेनिसिलिन, आंसर क्या हो जाएगा? ये गलत हो जाएगा आपका, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा, वह उपकरण कौन सा है जिसमें समुद्रों की गहराई को मापने के लिए ध्वनि तरंग का प्रयोग किया जाता है? वह उपकरण कौन सा है जिसमें समुद्रों की गहराई को मापने के लिए ध्वनि तरंग का प्रयोग किया जाता है? आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Sonar. Option number V correct हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम किसके द्वारा अवलोकित किया गया था? ऑर्स्टेड द्वारा। किसके द्वारा? ऑर्स्टेड द्वारा। आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर वी। अगला हमारा प्रश्न है प्रश्न कि विल्हेम रॉन्टजन ने किसका आविष्कार किया था? रेडियो का, एक्सरे मशीन का, विद्युत बल्ब का, विद्युत मोटर का। एक्सरे मशीन का इसका आविष्कार किया था। तो वी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
अगला हमारा प्रश्न है कि हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? Wright brothers, James Watt, Humphry Davy या ब्राउन। हवाई जहाज का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो हवाई जहाज का आविष्कार राइट्स ब्रदर्स के द्वारा किया गया था। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number A. अगला हमारा प्रश्न है कि पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? Rutherford, Thomson, Chadwick, Anderson. तो पॉजिट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी? एंडरसन के द्वारा की गई थी। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रडार का आविष्कार कारक कौन था? तो रडार का आविष्कारक कौन था? Robert Watson, Fleming, Bushnell, Austin. Radar का आविष्कार कौन था? Robert Watson. आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए, ये सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? न्यूटन, जेम्स वाट, रदरफोर्ड या गैलीलियो। टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो टेलीस्कोप की खोज गैलीलियो के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? गैलीलियो के द्वारा। तो डी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा कि एक बार बराबर कितना होता है? तो एक बराबर बार कितना होता है? 105 पीए। आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number C. Next question देखेगा, कंप्यूटर का जनक समझे जाने वाले व्यक्ति कौन है? Babbage, Hollerith, Leibniz, Pascal. Babbage, Charles Babbage जिन्हें कहते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number A. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा, ये देखिए मिलान करने वाला क्वेश्चन है, ध्यानपूर्वक देखेगा। तो आंसर मैं क्लियर कर देता हूं, आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब मिलान कैसे करना है वो भी देख लीजिए आप लोग। भूकंपीय तीव-, भूकंपीय तीव्रता का मिलान रेक्टर स्केल से हो जाएगा, हवा की गति ब्यूफोर्ट स्केल से हो जाएगा, करेक्ट है। परम ताप का केल्विन स्केल से और दाब का मिलीबार स्केल से हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आप लोग सुमेल कर सकते हैं। उसी प्रकार से अगला प्रश्न देखेगा। नेक्स्ट प्रश्न क्या है, आंसर मैं सबसे पहले क्लियर कर दूं। आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर वी। अब सुमेल कैसे करना है वो भी देख लीजिए आप लोग। देखिए एक तरफ है उपकरण यंत्र, दूसरी तरफ है मापन की गई राशि। तो धारा अमीटर से जुड़ जाएगा, सापेक्ष आर्द्रता हाइग्रोमीटर से जुड़ जाएगा, दाब बैरोमीटर से और भार स्प्रिंग तुला से। तो इस प्रकार से जो है आप लोग सुमेल कर सकते हैं। उसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनें। इसमें जो आपका ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। केवल पहला क्रिस्टोफर कॉकरेल, हॉवर्ड क्राफ्ट, ठीक है, डेविस बुशनेल, पनडुब्बी। तो वी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेगा उसी प्रकार से। सबसे पहले मैं इसका इस क्वेश्चन का आंसर क्लियर कर देता हूं। आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर वी। एक तरफ है यंत्र का नाम, दूसरी तरफ है राशियां जो उससे मापे जाते हैं। तो देखिए इसमें वायु गति का जो सुमेल है एनमोमीटर से हो जाएगा, और विद्युत गति का जो है अमीटर से हो जाएगा, घूर्णन गति का टैकोमीटर से हो जाएगा और उच्च ताप का पायरोमीटर से हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आप लोग सुमेल कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न देखिएगा सभी बच्चे। अगला प्रश्न क्या है कि एक जूल में कितनी कैलोरी होती हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से एक बार देख लीजिएगा आप लोग। तो एक जूल में जीरो दशमलव चौबीस कैलोरी होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? Option number A. अगला प्रश्न हमारा है कि डायनामो में ऊर्जा परिवर्तन, सॉरी, डायनामो में ऊर्जा परिवर्तन होता है यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, टाइपराइटर के आविष्कार कर कौन है? Davy, Sholes, Roentgen, Marconi. Sholes, इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर वी जो है करेक्ट हो जाएगा। आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन रहेगा मेरे प्यारे साथियों कि तेल का एक बैरल लगभग किस, किसके बराबर होता है? एक सौ इकतीस लीटर, एक सौ उनसठ लीटर, दो सौ सत्तावन लीटर, तीन सौ इक्कीस लीटर। तो तेल का एक जो बैरल होता है ना एक सौ उनसठ लीटर होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे आपके हंड्रेड क्वेश्चन साइंस के टेक्नीशियन एग्जाम के लिए, railway RRB Technician के एग्जाम के लिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा वाकई में अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक आप लोगों ने तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर और व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी, बिल्कुल फ्री एंड कॉस्ट, एक भी पैसा आप लोगों को नहीं देना है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, जल्दी से जाइए ज्वाइन कर लीजिए आप लोग। व्हाट्सएप ग्रुप जरूर ज्वाइन करें आप लोग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।